नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Black swan Events के बारे में। आप इस लेक्चर को पूरा देखिएगा और फिर आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या आपके साथ भी कभी blackswan इवेंट हुआ है, और ज़रूर आपके साथ भी कोई ना कोई blackswan इवेंट हुआ ही होगा। तो कमेंट बॉक्स में आप भी शेयर करिएगा कि कौन सा ऐसा इवेंट है जो आपको लगता है कि blackswan इवेंट है। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, blackswan Events ये होते क्या हैं। Black swan event extremely rare event होता है, बहुत ही कम इवेंट होते हैं, ज़्यादातर ये जीवन में नहीं पाए जाते हैं, बहुत ही रेयर इवेंट होते हैं और ये अनप्रेडिक्टेबल होते हैं। ऐसे कुछ इवेंट्स जिनके बारे में हमने सोचा ही नहीं होता है, मतलब लाइफ में कुछ ऐसी चीज़ होगी जिसके बारे में हमने कभी सोचा ही नहीं कि ऐसा भी हो सकता है, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन हो गया। और ऐसी कोई चीज़ जिसके काफ़ी सीवियर कंसिक्वेंसेज हैं, मतलब हमें उसका नुकसान हो रहा है, हमारे जीवन में उसकी वजह से नेगेटिविटी फैल रही है, इस प्रकार के जो इवेंट्स होते हैं उनको हम blackswan Events बोलते हैं। एक्सट्रीमली रेयर इवेंट, बहुत ही रेयर हैं, अनप्रेडिक्टेबल हैं, पता ही नहीं था, सोचा ही नहीं था कभी कि ऐसा भी कभी हो सकता है, और काफ़ी सीवियर कंसिक्वेंसेस होंगे। ये जो टर्म है blackswan इवेंट, इसको नसीम निकोलस तालेब इन्होंने अपनी किताब the blackswan में पॉपुलराइज किया था। अब देखिए, blackswan थ्योरी के पीछे का जो आइडिया है वो ये है कि मेनली हम क्या करते हैं, जो अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होती हैं उनके पोटेंशियल को हम अंडर एस्टिमेट करते हैं। कई बार हमें लगता है कि, कि कोई ऐसी ही चीज़ है, मतलब हमें उससे कोई ऐसा नुकसान नहीं होगा, लेकिन हो जाता है, वो हमें काफ़ी अफेक्ट करती है, हमने उसको अंडर एस्टिमेट किया होता है। इसलिए जीवन में किसी भी चीज़ को अंडर एस्टिमेट नहीं किया जाना चाहिए। क्या पता कब कहाँ से क्या आ जाए। आपने किसी व्यक्ति को अंडर एस्टिमेट किया और क्या पता कल को वो पावरफुल हो जाए और फिर तुमसे बदला लेने लग पड़े, मतलब ऐसा भी हो सकता है ना। तो जो अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होती हैं जिनके पोटेंशियल को हमने अंडर एस्टिमेट किया होता है, ये आइडिया है blackswan थ्योरी के पीछे। यानी कि ये उन चीज़ों को फोकस करती है जो या तो लाइकली हैं कि होंगे ही होंगे, ठीक है, या फिर हम उस प्रकार के जो इवेंट्स हैं उनकी पॉसिबिलिटी को निगलेक्ट ही कर देते हैं, क्योंकि ये हमारी नॉर्मल एक्सपेक्टेशन से बाहर होता है। हमने सोचा ही नहीं होता कभी कि ऐसा भी हो सकता है, लेकिन वो हो जाता है। नॉर्मल एक्सपेक्टेशन से बाहर होता है, जो सोचा नहीं है वही हो गया, अनएक्सपेक्टेड था। इस प्रकार के इवेंट्स को blackswan Events बोलते हैं। और ये जो अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स होते हैं इनका बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है हमारी लाइफ्स के ऊपर, और इनके लिए प्रिपेयर होना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, काफ़ी मुश्किल होता है। ये है blackswan Events. अनएक्सपेक्टेड हैं, कुछ अनएक्सपेक्टेड चीज़ें हैं जिनके पोटेंशियल को हमने अंडर एस्टिमेट किया है, हम इस प्रकार की चीज़ों को निगलेक्ट करते हैं, हमारी नॉर्मल एक्सपेक्टेशन से भी बाहर होता है।
एकदम से जब ये हो जाते हैं तो हमारे जीवन में बहुत बड़ा इम्पैक्ट ये छोड़ते हैं और इनके लिए हम प्रिपेयर भी नहीं होते हैं और प्रिपेयर होना भी बड़ा डिफ़िकल्ट होता है। Black Swan Events के तीन करैक्टरिस्टिक्स होते हैं। सबसे पहले रेरिटी, ये बहुत ही ज़्यादा रेयर होते हैं, काफ़ी ज़्यादा नहीं पाए जाते हैं, ये बड़े रेयर होते हैं। फिर आते हैं सीवर इम्पैक्ट। सीवर होता है ख़तरनाक, सीवर का मतलब क्या होता है? खतरनाक। तो इनका जो इम्पैक्ट छूट जाता है वो बड़ा खतरनाक होता है। और फिर आता है रिट्रोस्पेक्टिव प्रेडिक्टेबिलिटी, हमने इनको प्रिडिक्ट ही नहीं किया होता है, अनएक्सपेक्टेड है ना, हमने कभी सोचा ही नहीं इनके बारे में, लेकिन वो हो गए। अब आपकी लाइफ में, या फिर आपको तो चलो क्यों बोलें आपके जीवन में सब कुछ अच्छा अच्छा ही हो, लेकिन जनरली बात करते हैं कि एक लाइफ में कौन-कौन से ऐसे इवेंट्स हैं जो Black Swan Events हो सकते हैं। और फिर आप मुझे बताइएगा कि क्या आपके साथ कभी ऐसा कोई इवेंट हुआ है, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सबसे पहला आता है डेथ ऑफ लव्ड वन। आपने सोचा नहीं है लेकिन आपके किसी लव्ड वन की all of a sudden death हो गई, कभी बीमार नहीं था, कुछ नहीं था, मगर all of a sudden death हो गई, यह आपके लिए Black Swan Event है। या किसी भी व्यक्ति के लिए ये कौन सा इवेंट होगा? Black Swan Event होगा, क्योंकि सोचा नहीं है लेकिन डेथ हो गई किसी की। फिर आता है ब्रेकअप। अब आप मान लो किसी अपने पार्टनर से बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन वो बदल जाता है और वो ब्रेकअप कर लेता है, आपके लिए क्या है? Black Swan Event। क्यों? क्योंकि आपने सोचा ही नहीं था, ठीक है ना। अगर मान लो म्यूचुअल हो तो, तो अलग बात है, लेकिन आपने कभी सोचा ही नहीं था, आप तो सब कुछ मतलब उसके लिए कुर्बान कर बैठे थे, लेकिन वो छोड़ गया या छोड़ गई, ठीक है। तो ब्रेकअप आपके जीवन में एक Black Swan Event हो सकता है। सस्पेंशन फ्रॉम जॉब, आप नौकरी कर रहे हो, अच्छे सब ज़िंदगी बढ़िया चली है, ऑल ऑफ अ सडन जो एम्प्लॉयर है वो आपको नौकरी से निकाल देता है, जाओ, आपके लिए Black Swan Event है। ऑल ऑफ अ सडन होता है तो क्यों? क्योंकि आपने सोचा नहीं था, ठीक है। चीटिंग, मान लो आप अपने जो भी आपका पार्टनर है उसको आप बहुत ज़्यादा प्रेम करते हो, बहुत ज़्यादा भरोसा करते हो, लेकिन आपको पता चलता है कि वो चीट कर रहा है आपके ऊपर, तो चीटिंग भी क्या है? Black Swan Event है, क्योंकि आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि आपका पार्टनर, आप उसे इतना प्यार करते हो, वो चीट करेगा, लेकिन वो चीट कर गया, तो वो क्या है? Black Swan Event है। नेचुरल डिजास्टर, जैसे कि लैंडस्लाइड्स हो रही हैं, Flash Floods आ रहे हैं, क्लाउड बर्स्ट हो रहा है, फिर जैसे अर्थक्वेक है, ये कुछ ऐसे इवेंट्स हैं जो हमने कभी प्रेडिक्ट नहीं किए होते। लैंडस्लाइड हमने प्रेडिक्ट नहीं करी है लेकिन ऑल ऑफ अ सडन हो जा रही है, Flash Floods हमने प्रेडिक्ट नहीं किया, ऑल ऑफ अ सडन हो गई, क्लाउड बर्स्ट प्रेडिक्ट नहीं किया, ऑल ऑफ अ सडन हो गया, फिर अर्थक्वेक प्रेडिक्ट नहीं किया, ऑल ऑफ अ सडन हो गया। तो ये हमारे जीवन में क्या है? Black Swan Events हैं, हमने प्रेडिक्ट नहीं किए लेकिन ऑल ऑफ अ सडन हो गए। अब देखो लैंडस्लाइड्स क्या होती हैं, कैसे होती हैं, इनके कॉज क्या हैं और इनके टाइप्स कौन-कौन से होते हैं, Flash Floods क्या होते हैं, क्लाउड बर्स्ट क्या होते हैं, इन सारों को मैंने अच्छे से अलग वीडियोस में कवर किया है, ज़रूर देखिएगा, इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये तीनों चीज़ें काफ़ी खबरों में हैं, landslides, Flash Floods, cloud burst, और हर साल होती ही हैं, तो तीनों को ज़रूर देखिएगा, तीनों के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
फिर आता है गैस लाइटिंग। अब गैस लाइटिंग क्या होती है? मतलब आप किसी जगह पे काम कर रहे हो और वहाँ पे आपके खिलाफ पॉलिटिक्स हो रही है और आप हर्ट हो रहे हो। अब मान लो कि आप एक कंपनी में नौकरी करने के लिए जाते हो, जब आप नए नए जा रहे हो तो एक नई उम्मीदें हैं, है ना, एक उम्मीद की किरण है कि चलो हम काम करेंगे, अपना जॉब करेंगे, पैसा कमाएंगे, लेकिन वहाँ पे आपके खिलाफ पिटी पॉलिटिक्स हो रही है और पिटी पॉलिटिक्स की वजह से आप हर्ट हो रहे हो। आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था लेकिन आपके साथ ऐसा हो रहा है। गैस लाइटिंग। गैस लाइटिंग मुख्यतः क्या होती है, इसकी क्या डेफिनेशन होती है और आप कैसे गैस लाइटिंग से बच सकते हो, कौन कौन सी बड़ी कॉरपोरेशन हैं जिन्होंने गैस लाइटिंग को रोकने के लिए क्या क्या काम किया है, इस सारे टॉपिक को मैंने अच्छे से अलग वीडियो में कवर किया है और काफ़ी लोगों ने इसको देखा और पसंद किया है, तो आप भी ज़रूर देखिएगा। लिंक मैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ये कुछ समय पहले खबरों में भी थी, तो आपको इसके रिलेटेड जो वीडियो मैंने बनाई है उसे ज़रूर देखना चाहिए और अगर आप कहीं पर जॉब करते हो तब तो आपको ज़रूर देखनी ही चाहिए। फिर आता है एक्सीडेंट। अब किसी मान लो किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो गया, तो ऐसा तो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया होता। जब घर से निकलते हैं तब कौन सोचता है कि हमारा एक्सीडेंट हो जाए, लेकिन हो जाता है। तो एक्सीडेंट भी क्या है, black swan इवेंट है। तो इस प्रकार के कुछ Black Swan Events हैं जो पोटेंशियली आपके लाइफ में या जनरली किसी के लाइफ में हो सकते हैं। अगर आप में से किसी के लाइफ में इस प्रकार का कोई Black Swan इवेंट हुआ है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब हम बात करते हैं कि Black Swan Events हमारे भारत के लिए कौन-कौन से हो सकते हैं, कौन से इवेंट्स पोटेंशियली भारत के लिए Black Swan Events हो सकते हैं। जियोपॉलिटिकल टेंशन, भला चला ज़िंदगी हमारी अच्छी चली है, देश बढ़िया तरक्की कर रहा है, लेकिन किसी और देश के साथ हमारी टेंशन शुरू हो गई, जैसे चाइना है। अब देखो भारत अपना काम कर रहा है, खा कमा रहा है, लेकिन चाइना को ये चीज़ पसंद नहीं आती, तो ज़बरदस्ती कभी बोलता है लद्दाख हमारा है, कभी बोलता है अरुणाचल प्रदेश हमारा है। जियोपॉलिटिकल टेंशन, ठीक है। तो ये क्या है, Black Swan इवेंट है। फिर आता है एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स और climate change. Extreme weather events और क्लाइमेट चेंज में मैंने आपको बताया Flash Floods हैं, फिर क्लाउड बर्स्ट है, इसके साथ Atmospheric Rivers का बदलना है, क्लाइमेट चेंज है। अब क्लाइमेट चेंज हमें दिख रहा है, गर्मी हो रही हो तो बहुत ही ज़्यादा हो जा रही है, सर्दी हो रही हो तो बड़ी हो जा रही है, गर्मी और सर्दी का कोई पता नहीं चल रहा है। हमारे भारत में कई ऐसी जगह हैं जहाँ पे वाटर टेबल कम हो रहा है, ठीक है। फिर आता है ग्रीन हाउस एमिशन, ठीक है। फिर हमारे यहाँ पे Arctic Amplification हो रही है। तो ये क्लाइमेट चेंज और जो एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हैं, ये सारे एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स का एग्जांपल है। तो ये भी क्या है हमारे लिए Black Swan इवेंट है। हमने एक्सपेक्ट थोड़ी ना किया है लेकिन हो जाता है। लैंडस्लाइड है, हमने एक्सपेक्ट करी लेकिन हो जाती है, ठीक है। तो इन सारे टॉपिक्स को मैंने अच्छे से कवर किया है, ज़रूर देखिएगा, इनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Landslides, flash floods, cloud burst, atmospheric rivers क्या होती हैं, अभी क्लाइमेट चेंज से इनके ऊपर क्या असर पड़ रहा है कि इनका जो रास्ता है, जो जहाँ से ये चलती हैं, ये भटक गई हैं रास्ता। फिर ग्रीन हाउस एमिशन है, फिर हमारे यहाँ पे Arctic Amplification है, फिर एनवायरनमेंट में जो केमिकल रिएक्शंस होते हैं, इन सारों को मैंने एनिमेशन के माध्यम से अलग वीडियोज़ में काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन किया है, ज़रूर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर आता है पेंडेमिक। अब सोचो पेंडेमिक कहीं पे आ जाता है। हमने क्या कभी एक्सपेक्ट किया था कि कोविड जैसा पेंडेमिक आएगा जिसकी वजह से पूरी दुनिया रुक जाएगी? नहीं सोचा था कभी, लेकिन फिर भी हमने पेंडेमिक को फेस किया। पूरी दुनिया में कितने लोगों की मृत्यु हुई। तो पेंडेमिक भी क्या है? Black Swan इवेंट है। साइबर वॉरफेयर, कहीं पे साइबर अटैक हो जा रहा है, डिजिटल अरेस्ट यहाँ पे कुछ समय पहले खबरों में था, मैंने अच्छे से कवर किया है। तो ये सारी चीज़ें किसी ने एक्सपेक्ट करी होती? नहीं करी होती। फिर क्या ये चीज़ें होती ही रहती हैं? नहीं, ये बड़ी रेयर हैं। तो इस प्रकार की चीज़ें क्या हैं? Black Swan इवेंट हैं। अब कुछ एग्जांपल्स की अगर हम बात करें Black Swan Events की, तो छब्बीस ग्यारह टेररिस्ट अटैक किसी ने सोचा था? नहीं सोचा था, लेकिन टेररिस्ट अटैक हो गया। तो छब्बीस ग्यारह टेररिस्ट अटैक क्या था? Black swan event. Indo China war, हमने कभी एक्सपेक्ट किया था कि हमारा चाइना के साथ युद्ध होगा? हमने नहीं किया था। हमें UNSC, United Nation Security Council की मेंबरशिप मिल रही थी, हमने चाइना को दे दी। फिर उन्नीस सौ बासठ में जब इंडो चाइना वॉर हो रहा था, तो उससे पहले तो हमारे प्राइम मिनिस्टर चाइना के साथ पंचशील समझौता कर कर आए, लेकिन वहाँ से चाइना ने युद्ध कर दिया। तो क्या हमने सोचा था, एक्सपेक्ट किया था? नहीं किया था, लेकिन हो गया। क्या है? Black Swan इवेंट है। फिर द ग्रेट डिप्रेशन 1929 में आया, क्या एक्सपेक्ट किया होगा उस समय किसी ने? हम तो थे नहीं, लेकिन क्या उस समय किसी ने एक्सपेक्ट किया था? नहीं किया था। तो क्या बन गया? Black swan event. Soviet Union का कोलैप्स। अब सोवियत यूनियन इतनी पावरफुल थी, 1991 में इसका विघटन हो गया, छोटे छोटे देश बने, यूक्रेन भी सोवियत यूनियन से ही अलग हुआ है, और जो सोवियत यूनियन का सक्सेसर है वो आज का क्या है? रशिया। तो सोवियत यूनियन का विघटन हो गया। सोवियत यूनियन से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट GK Questions को मैंने अलग वीडियो में कवर किया है। सबसे पहले बात आती है कि सोवियत यूनियन बनी कैसे, रशियन रिवोल्यूशन, फिर क्या क्या चीज़ें हुई स्टालिन के समय, आगे बाकी नेताओं के समय, फिर गोर्बाचेव के समय आके इसका कोलैप्स हुआ था, इसका विघटन हुआ। तो ये सारे फैक्ट्स को मैंने एमसीक्यूज़ के माध्यम से अलग वीडियो में कवर किया है, जरूर देखिएगा, लिंक मैं उसका भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो सोवियत यूनियन का कोलैप्स जो है वो भी क्या था? Black Swan इवेंट था, किसी ने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था। लेकिन उनकी जो करेंसी है रूबल, वो काफ़ी ज़्यादा गिर रही थी, तो इसलिए फिर गोर्बाचेव नेता था जिसने डिसाइड किया था और इवेंचुअली सोवियत यूनियन का कोलैप्स हो गया। तो ये भी क्या था? Black Swan इवेंट था। और एग्जांपल देखें तो इंडियन ओशन में 2004 में सुनामी आई, बहुत भयंकर सुनामी आई, किसी ने एक्सपेक्ट किया था? नहीं किया था, Black Swan इवेंट है। फिर 2020 में Covid 19 का पेंडेमिक आया, किसी ने एक्सपेक्ट किया था? नहीं किया था। किसी ने सोचा था कि हमें इतना ज़्यादा समय के लिए घरों में रहना पड़ेगा, सारी चीज़ें अस्त व्यस्त हो जाएगी, पूरी दुनिया रुक जाएगी, नहीं सोचा था, लेकिन हो गया। Covid 19 पेंडेमिक से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट GK Questions को मैंने अलग वीडियो में कवर किया है, आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जरूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो Covid 19 का पेंडेमिक भी किसका एग्जाम्पल है? Black Swan इवेंट। फिर आता है सिविल वॉर। अब मान लो कि किसी देश में गृह युद्ध छिड़ जाए, तो कोई भी देश या देश की जनता ऐसा चाहती है कि हमारे देश में गृह युद्ध हो? आप बताओ, आप चाहते हो कि भारत में गृह युद्ध हो? कोई नहीं चाहता है भाई। देश पूरा अस्त व्यस्त हो जाता है, केओस फैल जाते हैं, इनोसेंट लोग मारे जाते हैं।
सिर्फ कुछ लोगों की सत्ता की या पावर की भूख के लिए। कोई नहीं चाहेगा कि सिविल वॉर हो, अनएक्सपेक्टेड चीज़ है लेकिन हो जाती है। क्या है? Blackswan इवेंट है। तो ये था दोस्तों Black Swan Events. जिन भी लेक्चर्स के बारे में मैंने आपको बताया उन सारों के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आपके जीवन में कौन सा इवेंट Black Swan इवेंट है, सोचिए ज़रा ठंडे दिमाग से और फिर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आपने कोई नई चीज़ सीखी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment, ecology की तमाम वीडियोस के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो हमारी प्लेलिस्ट को करंट अफेयर की बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। जीके करंट अफेयर और GK Tricks ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि किसी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।